Hi guys, I am Abhijeet Anand, the founder of the 21st era, back again with a new video. आज का वीडियो बहुत ही सेंसिटिव है। ये वीडियो यूट्यूब में पहली बार है जो इस मैटर पे हम बात कर रहे हैं। शायद बहुत सारे यूट्यूबर से बहुत सारे लोग इस बारे में बात शायद चर्चा किए हैं, बट फुल डिटेल्स में कुछ ने ऐसा कुछ बात किया नहीं है, किसी ने कुछ इतना डिटेल्स में बताया नहीं है। ये बात, ये वीडियोस उन लोगों के लिए है जो डिप्रेस्ड हैं, जिनका सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन हो चुका है, जो ज़िंदगी में करना तो बहुत कुछ चाहते हैं पर कर नहीं पा रहे हैं, जो एक सरकारी नौकरी के पीछे भागते भागते बहुत सारा वक्त उन्होंने सरकारी नौकरी के पीछे बिता दिया है। उसके बाद भी जब वो देख रहे हैं बैक, जब पाँच साल पीछे देख रहे हैं, चार साल पीछे देख रहे हैं कि मैंने चार साल कंपटीशन की तैयारी की, उसके बाद आज पीछे चार साल के बाद आज हम देख रहे हैं, तो आज हम सेम उसी जगह खड़ा है जहाँ हम पाँच साल पहले खड़े थे। तो उन स्टूडेंट्स के लिए है, उन लोगों के लिए है जो लाइफ में सक्सेसफुल होना चाहते हैं, जो सक्सेस करना चाहते हैं पर वो कर नहीं पा रहे हैं। सबसे बड़ा रीज़न क्या है? सबसे बड़ा रीज़न क्या है उनके अनसक्सेसफुल होने का? सबसे बड़ा रीज़न है उनके पेरेंट्स, उनके गार्जियंस, उनके रिलेटिव्स। देखिए, होता क्या है कि आप बच्चों को अगर पढ़ने भेज रहे हैं बाहर, या बच्चे पढ़ रहे हैं या कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो प्रॉब्लम ये हो रहा है कि आप अपने बच्चों पे प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं। आप उनसे ये नहीं पूछ रहे हैं कि वो करना क्या चाहता है, वो क्या करना चाहता है इन फ्यूचर, उसका क्या सपने हैं, वो क्या सोच रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, उसका प्लानिंग क्या है फ्यूचर के बारे में। आप बच्चों से ये चीज़ नहीं पूछ रहे हैं। आप पूछ रहे हैं कि भाई तुमको ये करना है, तुम कर जाओ। आप पूछ नहीं रहे हैं, आप उसे करवा रहे हैं, ज़बरदस्ती करवा रहे हैं, जाने अनजाने में करवा रहे हैं, जिसको हम लोग कहते हैं प्री प्लान मर्डर। आप उसके सपने को मर्डर कर रहे हैं, सपने का मर्डर कर रहे हैं, और ये हकीकत बात है। और ऐसे ऐसे एक दो तीन केस नहीं है, इस देश में ऐसे ऐसे लाखों केस हैं, पर इस पे कोई भी बात नहीं कर रहा है और कोई बात करना भी नहीं चाहता है, क्योंकि ये साइकोलॉजी बन चुका है लोगों का कि ना अगर करेगा तो जो हम चाहेंगे वही करेगा, जो हम जैसे पढ़ा रहे हैं वैसे ही पढ़ेगा, हम भाई पैसा खर्च कर रहे हैं तो भाई मेरे ही तरीके से चलना चाहिए उसका सारा कैरियर, सारा फ्यूचर। बट ऐसा नहीं होता है। होता क्या है कि बच्चे तो जाते हैं पढ़ने के लिए, आपने उनको डॉक्टर, इंजीनियर या अदर किसी भी फील्ड में उनको भेज दिया पढ़ने के लिए, बच्चे जा भी रहे हैं पढ़ने के लिए, दिमाग में तो कुछ और है उनका करना, भाई हमको कुछ और करना है, हमें कुछ और बनना है। वो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, एक साल, दो साल, तीन साल हो रहा है पढ़ाई, फेल भी होते जा रहे हैं। क्यों? मन नहीं लग रहा है उनका, करना तो कुछ और चाह रहे हैं, मन नहीं लग रहा है उनका, ऊपर से प्रेशर बिल्ड हो रहा है उनके ऊपर, प्रेशर बिल्ड हो रहा है तो उनका जो फेलियर से उनका एक तो self esteem and self confidence दोनों लूज हो रहा है।
दोनों उसके बाद क्या होता है, वो लड़का धीरे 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 डिप्रेस्ड होना शुरू हो जाता है और वो डिप्रेशन में चला जाता है। उसके बाद क्या होता है, उसको फिर ये फील होने लगता है कि अब लाइफ में कुछ नहीं बचा है, अब मैं अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर सकता हूँ, अगर मैंने ये नहीं किया तो अब लाइफ में कुछ नहीं कर सकता हूँ। और उनके पेरेंट्स को क्या लगता है कि अब ये कुछ करने लायक ही नहीं है, ये कुछ कर ही नहीं सकता है, क्योंकि भाई वो ऑलरेडी इतना साल मेहनत किया, तीन साल चार साल फेल हुआ, अब ये किसी काम का नहीं है, भाई छोटा मोटा दुकान खोल ले, छोटा मोटा कुछ कर ले, इसी से तुम्हारा गुजारा चलेगा, बाकी तुम किसी लायक अब नहीं हो। और ये बात उस बच्चे के दिमाग में घर कर जाता है और यही हकीकत है समाज का और यही सोसाइटी का हकीकत है, लेकिन इस बारे में कोई बात करना ही नहीं चाह रहा है। प्रॉब्लम क्या है ना कि हमारा देश सुपर पावर बनना चाहता है, डेवलप्ड कहलाना चाहता है, पर हकीकत बात है ठीक से डेवलपिंग पे भी नहीं है। यहाँ का Education सिस्टम इतना रद्दी और इतना कचरा है जिसका कोई हिसाब नहीं है। अगर आप डेवलप्ड कंट्री का Education सिस्टम देखना चाहते हैं, अगर डेवलप्ड कंट्री का Education सिस्टम समझना चाहते हैं, तो अगर वहाँ के कॉलेज और स्कूल्स में अगर आप जाइएगा और वहाँ के स्टूडेंट्स से आप पूछिएगा कि आप क्या बनना चाहते हैं, what you want to become, तो स्टूडेंट मोर देन 60% स्टूडेंट का यही जवाब होगा, I want to become an entrepreneur. उन्हें एंटरप्रेन्योर बनना है, उन्हें खुद की स्टार्टअप करनी है, उन्हें खुद का कंपनी बनाना है, उन्हें एम्प्लॉयड हायर करना है, वो खुद एम्प्लॉयमेंट देना चाहते हैं ना कि लेना चाहते हैं। प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम ये है कि डेवलप्ड कंट्री का जो Education सिस्टम है और हमारे इंडिया का जो Education सिस्टम है, बहुत ज़मीन आसमान का अंतर है। और ये Education सिस्टम बिफोर इंडिपेंडेंस और आफ्टर इंडिपेंडेंस सेम ही रहा, बट किसी सरकार ने कभी कोई अमेंडमेंट्स नहीं किया ठीक से कि भाई क्या ज़रूरत है हमारे Education सिस्टम में, इस बारे में किसी ने कोई बात ही नहीं किया आज तक। हाँ, हम अपने मोदी सरकार को, मोदी जी को थैंक यू, धन्यवाद कहना चाहते हैं कि बहुत सालों बाद, समझिए कि बहुत युगों बाद एक Education सिस्टम ऐसा आया कि अब जाके इस Education सिस्टम में कुछ वैल्यूएबल चीज़ें हैं, वो चीज़ें हैं जो बच्चे समझ सकते हैं, जो बच्चे पढ़ सकते हैं, जिनको Knowledge होगा, जो एक्सपीरियंस्ड होंगे, जिनको skills होंगे जिनके अंदर। बट हमारे, हमारे एज के या हमसे जो भी बैक पीछे 10 साल 20 साल 25 साल पीछे हैं या 50 साल पीछे हैं, उनका Education सिस्टम या हमारा Education सिस्टम ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। कारण यही है कि जो Education सिस्टम में कमी थी वो साफ अनएम्प्लॉयमेंट में झलक रही है। लड़के पढ़ रहे हैं, बीए कर रहे हैं, एमए कर रहे हैं, पीएचडी भी कर रहे हैं, फिर भी अनएम्प्लॉयड है, फिर भी अनएम्प्लॉयड है। कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, कंपटीशन हो नहीं रहा है। और प्रॉब्लम क्या है कि कंपटीशन की तैयारी कर तो रहे हैं, उनको भी पता है कि जिस कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, मन में उनका भी है कि हमसे नहीं होगा ये चीज़, मन का, उनकी आत्मा गवाही दे रही है कि भाई हमसे भी तेज़ तेज़ लड़के हैं जो इस कंपटीशन को फेस कर रहे हैं, हमसे ये नहीं हो पाएगा, फिर भी वो कर रहे हैं। किसके प्रेशर में? पेरेंट्स के प्रेशर में। क्यों? कि भाई उसको करने के लिए उनके लिए पेरेंट्स उनके पैसा खर्च कर रहे हैं, उनके ये सपना है कि मेरा बेटा या मेरी बेटी ये बनेगा, बट हकीकत में उनको तो ये करना ही नहीं है, मन भी नहीं लग रहा है, और मन लग भी रहा है तो हो नहीं पा रहा है, तो क्या करते हैं? तो डिप्रेशन, डिप्रेशन, सेल्फ कॉन्फिडेंस ख़त्म। अब क्या बचा? तो कुछ नहीं, लाइफ में कुछ नहीं बचा। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सोसाइटी की बनती जा रही है, लेकिन इस पर कोई बात नहीं कर रहा है। ठीक है, पेरेंट्स और guardian को ये बात समझना चाहिए कि भाई वो करना क्या चाहता है। आज के डेट में सिर्फ सरकारी नौकरी ही सब कुछ नहीं है। देखिए, मैं सरकारी नौकरी के खिलाफ नहीं हूँ, सरकारी नौकरी के बिल्कुल खिलाफ नहीं। जिसे सरकारी नौकरी करना है वो शौक से प्रिपरेशन करे, तैयारी करे, उन्हें लग रहा है कि हम बिल्कुल निकाल सकते हैं, एकदम कीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन ऐसे लाखों स्टूडेंट्स हैं जिनकी लाइफ स्पॉइल हो रही है ड्यू टू दिस रीज़न. ठीक है, उसके बाद क्या आ रहा है भाई, जब हम प्रिपरेशन कर लिए, सब कुछ हो गया, फेल भी हो गए, अब हम घर क्या, तो घर में बैठ रहे हैं। ठीक है, क्यों? तो आज के पेरेंट्स को क्या चाहिए? सबसे बड़ा नीड आज के पेरेंट्स को चाहिए सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। आप बताइए सेफ्टी एंड सिक्योरिटी किस जॉब में है, हमें बता दीजिए, कमेंट्स कीजिएगा। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी किस जॉब में है, आप हमें कमेंट्स करके बता दीजिएगा। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी आज के डेट में किसी भी जॉब में नहीं है। अगर आप कहिएगा इस देश के सबसे बड़ा जॉब, सबसे रेपुटेड जॉब आईएएस है, उसमें सेफ्टी सिक्योरिटी है, है बता दीजिए कमेंट करके। अगर है तो अभी मणिपुर के जो आईएएस हैं वही वो कुछ सस्पेंड हो गए, वहाँ उनकी कहाँ चली गई सेफ्टी सिक्योरिटी? वो तो देश के ब्यूरोक्रेट थे ना, उनकी सेफ्टी सिक्योरिटी कहाँ चली गई? ऐसे कई है। ऑन एन एवरेज देश में 12 आईएएस ऑफिसर हर साल अपने जॉब से डिसमिस किए जाते हैं ड्यू टू करप्शन, अलग अलग चार्जेस होते हैं उन पर, बट उनकी जॉब भी सेफ्टी सिक्योरिटी नहीं है, प्राइवेट जॉब भी सेफ्टी सिक्योरिटी नहीं है। तो सेफ्टी सिक्योरिटी क्या है भाई? लाइफ में सेफ्टी सिक्योरिटी क्या है अभी बताइए। सेफ्टी सिक्योरिटी नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है। आप जिस फील्ड में अच्छा कर रहे हैं और जिस फील्ड में अच्छा करना चाहते हैं वो आपके लिए भाई सेफ्टी भी है, सिक्योरिटी भी है आपके लिए। बस आपको ये होना है कि भाई हमको इस फील्ड में ये करना है, हमको आगे सक्सेसफुल होना है, मेरा जो सपना है, जो हम सोचे हैं करने का, वो हम करना चाहते हैं। पर इसके सबसे बड़ा जो रोड़ा है वो खुद पेरेंट्स हैं उनके। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ये जो दो वर्ड है ना, और ये बेसिक ये दो वर्ड है ना, ये मैक्सिमम और मेनली सबसे पहला state Bihar, UP, Jharkhand, Orissa and कुछ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया के स्टेट्स हैं, जहाँ का ये माइंडसेट है, जहाँ के पेरेंट्स का ये माइंडसेट है कि भाई अगर सेट होना है तो तुमको सरकारी नौकरी चाहिए, नहीं तो तुम सेट नहीं हो, फिर तुम्हारा लाइफ स्पॉइल है, तुम कुछ नहीं है, प्राइवेट जॉब का तो कोई वैल्यू ही नहीं है इनकी नज़र में। और ख़ासकर इन्हीं स्टेट्स के, बिहार हो गया, झारखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया, और ईस्टर्न साइड के कुछ स्टेट्स हो गए आपके, इनके यहाँ के पेरेंट्स को सरकारी नौकरी चाहिए। अगर सरकारी नौकरी नहीं मिलती है तो भाई बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आप कैसे सरकारी नौकरी नहीं ले रहे हो? अगर आपका बेटा सरकारी नौकरी नहीं ले रहा है, आपकी बेटी सरकारी नौकरी नहीं ले रही है, तो भाई वो पढ़ने में तेज़ नहीं है, वो किसी काम के नहीं है, ठीक है, उनको पढ़ने में मन नहीं लगता है, उनका क्या skills है उनको नहीं पता, वो लाइफ में क्या करना चाहते हैं उनको नहीं पता। उसके जो भी स्टूडेंट है उसके दिमाग में जो भी कुछ लाइफ में करना चाहते हैं, उनके दिमाग में बहुत सारी बातें चलती रहती है कि भाई हमको लाइफ में ये करना। देखिए बंदे सब सीरियस होते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई बंदा ऐसे ही टाइम पास कर रहा है, जी नहीं। सबके मन में, सबके यहाँ, सबके मन में सब कुछ चलता आ रहा है और सब कुछ कर भी रहे हैं। सबके दिमाग में चलता है कि हमको ये करना है, हमको इस साल ये करना है, हमको इस साल ये करना है, हमको लाइफ में यहाँ जाना है, हमको ये लाइफ में ये करना है। सबके दिमाग में सब कुछ चलता आता है और सब कुछ चल भी रहा है। उसके बाद भी वो कर नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि घर वाले सपोर्ट नहीं करते हैं, क्योंकि guardian पेरेंट्स सपोर्ट नहीं करते हैं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है। सेकेंडरी चीज़, अब युग चेंज हो रहा है, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नाम की तो चीज़ है ही नहीं। आप सब कुछ में सेट हैं, और अगर सेट नहीं है तो इस देश का कोई भी जॉब, चाहे सरकारी हो प्राइवेट, आपको सेट कर भी नहीं सकता है। आप कब किस जॉब से निकाले जाएंगे आपको भी नहीं पता होगा। दूसरी चीज़ ये है कि कोरोना पेंडेमिक में ये तो अगर आप सेफ्टी एंड सिक्योरिटी चाहते हैं और आपका सोर्स ऑफ इनकम सिंगल है तो आप भी सेफ नहीं है और ना ही आप सिक्योर हैं, क्योंकि कोरोना पेंडेमिक में ऐसे लाखों एम्प्लॉयड थे जो अनएम्प्लॉयड हुए। इनफैक्ट गवर्नमेंट्स की तरफ से भी कुछ ऐसे गवर्नमेंट ऑफिसर्स थे जो अनएम्प्लॉयड हुए, और वो अनएम्प्लॉयड बहुत रीज़न से हुए। उनकी सेफ्टी सिक्योरिटी कहाँ गई? तो पहली बात, आपका सिंगल सोर्स ऑफ इनकम है तो आपका जॉब चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, आप सेफ नहीं है। दूसरी चीज़, लोग आज के डेट में Business को या एंटरप्रेन्योरशिप को एक हीन नज़र से देखते हैं। अगर आप Business करना चाहते हैं, आप छोटी सी छोटी Business करना चाहते हैं, तो लोग कहते हैं कि यार ये Business करेगा, ये बिजनेसमैन करेगा, इतना पढ़ा लिखा किस लिए? Business करने के लिए, बस यही बचा हुआ था। मतलब ये माइंडसेट है लोगों का। ये देखिए ये माइंडसेट क्या है। और कहते हैं कि इंडिया सुपर पावर बनेगा, इंडिया डेवलप्ड कंट्री बनेगा, इंडिया ये बनेगा, इंडिया वो बनेगा, इंडिया कुछ नहीं बनेगा, इंडिया और गड्ढा में जाएगा। दूसरी बात, इंडिया के जो लोग हैं उनका माइंडसेट ये है कि भाई Business, ये वेस्टर्न साइड का, वेस्टर्न स्टेट का नहीं बोलूँगा, गुजरात महाराष्ट्र इधर का बात नहीं है, इधर का बात है आपका यूपी, बिहार, झारखंड, उड़ीसा। इनका जो माइंडसेट है ये बहुत नैरो माइंडसेट है इनका। यहाँ के guardian का, यहाँ के पेरेंट्स का बहुत नैरो माइंडसेट है। सबका नहीं बोलता हूँ, एक्सेप्शन इज़ ऑलवेज there, सब पेरेंट्स को तो नहीं कह सकता क्योंकि कुछ कुछ सौ में से पाँच परसेंट ऐसे होंगे जिनका माइंडसेट बहुत ब्रॉड होगा, लेकिन नाइन्टी फाइव नाइन्टी परसेंट तो नैरो ही है। ये तो मैं देखा हूँ। Business करेगा, Business करेगा, Business करेगा, छोटा Business, बड़ा Business, क्या करेगा Business में, आज Business है कल नहीं रहेगा Business, Business में आज पैसा है कल नहीं है पैसा।
ये हाल है, ये जनरल यही हाल है। प्रॉब्लम क्या हो रही है, इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका मात्र एक सॉल्यूशन है, माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। जब तक माइंडसेट चेंज नहीं होगा, जब तक आप उस नज़रिए को चेंज नहीं करोगे कि दुनिया कितनी आगे बढ़ चुकी है, तब तक आप कभी नहीं समझ पाओगे कि Business क्या है। आपसे एक बात पूछता हूँ, कमेंट कर दीजिएगा, आपसे एक बात पूछता हूँ कि जो भी अधिकारी हैं सरकारी नौकरी के, चाहे प्राइवेट नौकरी के, बड़े-बड़े अधिकारियों का आप नाम बता दीजिए हमको, बड़े-बड़े अधिकारियों का नाम बता दीजिए। कितने आप आईएएस ऑफिसर्स को जानते हैं, कितने आप आईपीएस ऑफिसर्स को जानते हैं देश में जो बहुत बड़े हैं? एक दो नाम मैं ही आपको बता देता हूँ। Ajit Doval sir, the James Bond of India, बहुत नामी आदमी है, एनएसए हैं विदेश के। रविंद्र कौशिक, शायद आपने तो सुना भी नहीं होगा रविंद्र कौशिक कौन थे। He is a true Indian, बस यही मैं कह सकता हूँ। That means Ravindra Kaushik is a raw raw agent थे जो पाकिस्तान में मारे गए। ये सब कुछ ऑफिसर्स थे जिनको देश याद करता है, जिनके बारे में जानना चाहता है, जिनके बारे में लोग जानते हैं, कुछ गिने चुने ऑफिसर्स। लेकिन आप बिजनेसमैन का नाम लीजिए, आप कितने बिजनेसमैन को जानते हैं, आप कितने एंटरप्रेन्योर्स को जानते हैं, बताइए, कमेंट कीजिए। Mukesh Ambani, Ratan Tata, Mark Zuckerberg, Bill Gate, Warren Buffett, बहुत सारे हैं। एंटरप्रेन्योर्स में आते हैं, अगर एंटरप्रेन्योर में आते हैं sandeep maheshwari, Vivek Bindra sir. देश में ये क्या हो रहा है? इसीलिए अगर गवर्नमेंट में, अगर गवर्नमेंट ने अगर कुछ कहा है तो बेटरमेंट के लिए कहा है, हमारे बेटर के लिए कहा है। अगर Modi ji other countries, foreign countries से टूर करके आते हैं और ये कहते हैं कि आप सेल्फ एम्प्लॉयड बनिए, आप खुद का अपना Business स्टार्ट कीजिए, you want to be an entrepreneur, लेकिन यहाँ के जो लोग हैं वो उनको नेगेटिव ले लेते हैं। मैं किसी पॉलिटिक्स पार्टीज़ का बड़ाई नहीं कर रहा हूँ या मैं किसी बीजेपी कांग्रेस की बात नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे उनकी सोच को समझिए कि वो बोले किस लिए, किस मैटर से थे, वो बोले क्यों थे। यहाँ के लोगों ने पकौड़ा छनवा दिया, हकीकत बात है। उन्होंने कहा कि आप सेल्फ एम्प्लॉयड बनिए, आप सरकारी नौकरी के पीछे भागना बंद। 130 करोड़ पॉपुलेशन है देश का, जिसके पास आधार कार्ड है, 130 करोड़ जनसंख्या है जिसके पास आधार कार्ड है। रेस्ट के पास तो हमको तो लग रहा है 10-15 करोड़ ऐसे लोग होंगे जिनके पास आधार कार्ड या कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है कि वो देश के नागरिक है भी नहीं है, जो बाहर लगभग 150 करोड़ की जनसंख्या है इस देश की। और सरकार सबको तो नौकरी नहीं दे सकता है, सरकार सबको तो नौकरी नहीं दे सकता है, हकीकत बात है। अब 130 करोड़ जो जनसंख्या है जिसके पास आधार कार्ड है, रेस्ट को छोड़ के, अब 130 करोड़ तो सबको सरकारी नौकरी नहीं दे सकते। अगर आप ही बताइए, रेलवे का वैकेंसी निकला था 1 लाख, पोस्ट थे 1 लाख, एप्लीकेंट और एप्लीकेशन कितना पड़ा? 2 करोड़। तो आप ही बताइए कितनों को नौकरी होगा और कितने अनएम्प्लॉयड होंगे, कितने फिर तैयारी करेंगे अगला रेलवे के एग्ज़ाम आने का, अगला बैंक पीओ का एग्ज़ाम आने का, अगला एनटीपीसी का एग्ज़ाम आने का। होगी नौकरी, सरकारी नौकरी मिल जाएगी? पॉसिबल है? पॉसिबल ही नहीं है। और नहीं मिला तो भाई आप तो किसी काम के नहीं है। सही बात है कि नहीं? बिल्कुल सही है। इसीलिए सरकार ने, मोदी गवर्नमेंट ने, सबसे बड़ी बात है कि सरकार का कहीं ना कहीं थोड़ी बड़ाई करनी पड़ेगी। इसके पीछे भी रीज़न है, क्योंकि सरकार ने एटलीस्ट स्टेप तो उठाया। फॉरेन कंट्रीज जो डेवलप कंट्रीज है उनके मुकाबले उन्होंने देखा, समझा, उन्होंने स्टेप तो उठाया कि हमारे देश में ज़रूरत किस चीज़ की है। उन्होंने मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है, सबसे बड़ा startup India project, digital India, make in India, startup India, digital India, ये सब ऐसे प्रोजेक्ट्स थे इंडिया में जो बहुत यूज़ पैमाने पे, बहुत बड़े पैमाने पे बहुत नाम हुआ जिनका। देश आगे बढ़ा, डिजिटली देश आगे बढ़ा। मेड इन इंडिया में बहुत सारी चीज़ मेड इन इंडिया हो रही है। अब तो ये सरकार ने according to the companies act 2013 one person company भी आ गई है। अब एक आदमी एक कंपनी खोल सकता है, जैसे प्राइवेट कंपनी खोलना है तो दो आदमी मिलके एक प्राइवेट कंपनी खोलते हैं, सात आदमी मिलके एक पब्लिक कंपनी खोलते हैं, वैसे एक आदमी मिलकर अब एक कंपनी खुद का खोल सकता है, just like a private company. Problem <clears throat> कहीं नहीं है। सरकार भी अब चाहती है कि देश में बढ़ाई हो, देश में आगे लोग बढ़ें, लेकिन टांग खींचने वालों की कमी नहीं है, नीचा दिखाने वालों की कमी नहीं है, और यही देश में हो रहा है। उसके बाद कहेंगे कि यार इतना बड़ा जनसंख्या है देश का, इतने रिसोर्सेज है, उसके बाद भी भाई देश गरीब क्यों है, देश में टैलेंट क्यों नहीं है? यार Education सिस्टम फॉल्ट, फालतू Education सिस्टम, लोग फालतू, सोच फालतू, सोच भी कितने दशक पीछे की सोच है पता नहीं। उसके बाद कहेंगे कि यार सब कुछ होने के बाद भी देश पीछे क्यों है। अगर आप ही बताइए, अमेरिका की 34 करोड़ जनसंख्या है, जापान उतना आगे है, ऑस्ट्रेलिया वैसा है, इंग्लैंड उतना अच्छा है, तो हमारा देश ऐसा क्यों है भाई? Foreign countries, European countries, western countries हम लोग को ऐसे क्यों देखती है? उसके पीछे हमारा ही ड्रॉबैक है, और हमारा ड्रॉबैक क्या है? हमारी सोसाइटी का ही ड्रॉबैक है। अगर हमारा देश 200 सालों तक गुलाम रहा तो इसके पीछे रीज़न अंग्रेज़ों का नहीं है, इसके पीछे रीज़न है हमारे ही देश के लोग। बताइए, उतना बड़ा जनसंख्या में वो आगे शासन करके और चले गए, कुछ तो हमारे देश में कमी होगी।
क्योंकि यहीं के लोग करप्ट हैं, चाटुकार हैं। हकीकत बात है, हैं ऐसा। सॉरी टू से डैट, मैं भी इसी देश का हूँ, बट ये समाज की सोसाइटी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम बनती जा रही है। इसीलिए इस बारे में बात करना बहुत ज़रूरी हो गया है। अब अगर अब बात नहीं हुआ तो वो वक्त दूर नहीं है जब देश गड्ढा में चला जाएगा, फिर हम लोग सिर्फ बातें करते रह जाएंगे और होगा कुछ नहीं। ये वीडियो बनाने का यही मकसद है कि हम लोग अब जाके, अब नहीं तो कभी, जब कोई नहीं है मेरे जैसा तो मैं क्यों बनूं किसी और के जैसा। यही लाइन और यही बात बहुत ज़रूरी है आपको समझना। सरकारें आती हैं जाती हैं, लेकिन कोई कुछ चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी। आपको खुद का अपना स्टेप लेना पड़ेगा, आपको खुद को आगे बढ़ना पड़ेगा, आपको skills दिखाने पड़ेंगे, आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। रोकने वाला कोई नहीं है, रोकने वाले सिर्फ आप हैं खुद को। आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। इसके लिए बहुत कुछ है, गवर्नमेंट ने बहुत कुछ, बहुत सारे स्कीम्स निकाली हैं, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ गवर्नमेंट दे रही है। अडॉप्ट कीजिए, समझिए, पॉलिसी समझिए, खुद का अपना स्टार्टअप कीजिए। आप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, you want to be an entrepreneur, you should be यार, आप कर सकते हो। आप क्यों पीछे बैठे हुए हो, आप क्यों नहीं सोच रहे हो कि हमको आगे करना है, हमको बढ़ना है। आपका अगर थिंकिंग ब्रॉड माइंड है, अगर आप कुछ करना चाहते हो तो बेहिचक आगे बढ़ो, कोई रोकने वाला कोई नहीं है। अंडरस्टूड? कोई नहीं रोकेगा, आपको आगे बढ़ना है मीन्स बढ़ना है। अब इस देश में ज़रूरत जो हो गई है वो पता है क्या है, आज के डेट में जॉब सीकर सब क्रिएट हो रहे हैं। बचपन से यही पढ़ाया जा रहा है कि आप जॉब सीकर हो, बस पढ़ाई लिखाई करो, बड़ा होकर नौकरी पाना है, पढ़ाई लिखाई करो, बड़ा होकर नौकरी पाना है। हकीकत बात यह है देश का। लेकिन यही माइंडसेट चेंज करना है कि पढ़ाई लिखाई करो, बड़ा होके लीडर बनना है, पढ़ाई लिखाई करो, बड़ा होके जॉब क्रिएटर बनना है, पढ़ाई लिखाई करो, बड़ा होके एंटरप्रेन्योर बनना है। ये माइंडसेट अब इस देश की ज़रूरत है। और ये हकीकत बात है कि अब नहीं होगा तो ये कभी नहीं होगा, और अब नहीं हुआ तो देश कभी सुपर पावर नहीं बन सकता, देश कभी आगे नहीं बढ़ सकता है। देश में बहुत मुद्दे हैं जो टीवी पे चलेंगे, यूट्यूब पे भी चलेंगे, आएंगे जाएंगे, रोज़ चार को बैठाएंगे, रोज़ चार को से बहस होगी, फिर वो अपने घर, ये अपने घर, भाई फिर लाइफ वही चल रही है। लेकिन देश में स्टूडेंट्स को, लोगों को अब ये बात समझना ज़रूरी हो गया है कि अब एंटरप्रेन्योरशिप में नहीं आए, अगर अब एंटरप्रेन्योर नहीं बने, अगर अब Business स्टार्टअप नहीं किए, किसी भी देश की जीडीपी उसके Business पे ही डिपेंड करती है। परचेजिंग ग्रोथ, देश कितना स्ट्रांग है, ये Business पे डिपेंड करता है। जैक मा ने बहुत अच्छा लाइन कहा था, जैक मा को तो आप जानते ही होंगे, अली बाबा का नाम तो सुना ही होगा, जिनके सीईओ एंड चेयरमैन थे जैक मा। अगर आप बंदर को केला और पैसा दें तो वो केला चुनेगा, क्योंकि बंदर को ये नहीं पता है कि उस पैसे से वो कितना पैसा बना सकता है। वो पैसा छोड़ देगा, वो केला खाना शुरू करेगा, केला खा के गायब। इसी तरह जॉब और Business है। जॉब में सिक्स नाइन टू सिक्स काम कीजिएगा, नाइन टू सिक्स काम कीजिएगा, तीस साल चालीस साल तक आप काम किए, आफ्टर सिक्सटी ईयर्स, साठ साल पैंसठ साल की उम्र में two B H K three B H K flat ले लिए, या फिर एक घर दो मंजिला तीन मंजिला घर बना लिए, थोड़ा बहुत सेविंग कर लिए, इन्वेस्टमेंट कर लिए, उसके बाद बोलेंगे वाह क्या लाइफ थी मेरी, मस्त जिया, नाइन टू सिक्स काम किया, एक कट्ठा दो कट्ठा का ज़मीन लिया, दो तीन मंजिला घर बना लिया, उसके बाद कुछ सेविंग कर लिए, बाल बच्चे पढ़ रहे हैं, बस यही लाइफ थी, कहानी ख़त्म, मर गए, हो गया, बस वही लाइफ थी उनकी। बिजनेसमैन जो होते हैं ना, उनके लिए जिगरा होता है, जिगरा, लाइफ को फेस करते हैं, आगे बढ़ते हैं, और पैसे उनके लिए बाय प्रोडक्ट होता है। वो लाइफ को जीते हैं, वो वक्त के साथ नहीं चलते हैं, वो वक्त को अपने साथ चलाते हैं। ये होते हैं बिजनेसमैन। और आज देश को बिजनेसमैन की ज़रूरत है, एंटरप्रेन्योर की ज़रूरत है। आप खुद को ग्रो कीजिए, सोच को ग्रो कीजिए, माइंड को ब्रॉड कीजिए, एक स्टेप आगे लीजिए। लोग क्या कहते हैं उनका फिक्र करना छोड़िए। sandeep maheshwari का बहुत अच्छा कोट है, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, is the one of best line. लोग की फिक्र करना छोड़ें, आगे बढ़ें, एक अलग करें, कुछ बड़ा करें। अगर थिंकिंग बड़ा है तो कीजिएगा बड़ा, तो होगा बड़ा। अगर आप पहले ही सोच के बैठ गए हमसे नहीं होगा, हम ये नहीं कर सकते हैं, तो कभी नहीं हो सकता है। और जो ये लोग कहते हैं कि भाई सरकारी नौकरी करो, सरकारी नौकरी के अगेंस्ट में नहीं हूँ, मैं फिर कह रहा हूँ, अगर जो दिन भर ये लोग कहते हैं कि सरकारी नौकरी करो वही लाइफ है, तो लाइफ नहीं है सरकारी नौकरी। आपको प्राइवेट नौकरी करना है तो प्राइवेट नौकरी कीजिए, सरकारी नौकरी करना है सरकारी नौकरी कीजिए। देश में जॉब सीकर्स की नहीं, जॉब क्रिएटर की ज़रूरत है। अब इस देश से जॉब क्रिएटर निकलने चाहिए। और आप ये सोच लीजिए कि हमको अब जॉब क्रिएट करके देना है। आपके पास जो भी टैलेंट है, जो भी skills है, आप यूटिलाइज़ कीजिए। platform बहुत सारे हैं आज के डेट में। अब 21st era में, जो मेरे चैनल का नाम है 21st era, इसीलिए रखा गया, चैनल का नाम इसीलिए 21st era रखा क्योंकि अब की जो युग है ना, वो बहुत अलग है, बहुत वास्ट है, बहुत रैपिडली ग्रोथ हो रहा है। रात को सोते सुबह उठते हैं, दुनिया चेंज है, कहीं कुछ और हो गया है, कहीं कुछ और हो रहा है। तो अब सोने का वक्त नहीं है। अगर अब आप सोइएगा तो आप चलने तो बहुत दूर की बात है, आप रिंग भी नहीं पाइएगा। तो आगे बढ़िए, टाइम इज़ मनी, ये बात बहुत आपने सुना होगा, आज फिर कहता हूँ टाइम इज़ मनी. दूसरी बात सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आज की हमारे देश की जो संस्थानें हैं, चाहे वो आई आई टीज़ हो, एन आई टीज़ हो, आई आई एम्स हो, ये कि इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ये फेस सामने आ रही है, जहाँ तक मेरे सोच में है कि ये भी कह रही है कि आइए भैया मेरे कॉलेज में आइए, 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 एकदम बिल्कुल आइए, मेरे कॉलेज में आइए, पढ़िए लिखिए, भाई नौकरी देंगे, नौकरी देंगे, नौकरी देंगे।
नौकरी सिर्फ देंगे, नौकरी देने लायक नहीं बनाएंगे। समझ में आ रही है? वो सिर्फ नौकरी देंगे, देने लायक नहीं बना रहे हैं। Education सिस्टम ये इंडिया का हो चुका है कि सिर्फ नौकरी लो, पढ़ो लिखो नौकरी लो, रूट से लेके बिगनिंग से लेके टिप पॉइंट तक बात यही हो रही है, पढ़ना लिखना है नौकरी लेना है, पढ़ना लिखना है नौकरी लेना है, या नौकरी कहाँ से लेना है? सरकार से ले लो, सरकार से नौकरी, सरकार बैठी हुई देने के लिए तो, और सरकार नौकरी बैठ नहीं दे रही है, ज़िंदगी तो ख़राब है फिर तो तुम्हारा, कुछ कर ही नहीं पाओगे फिर तो। फिर तो जाओ भाई घूमो फिरो आराम से, तीस पैंतीस साल इंजॉय करो, उसके बाद फिर थोड़ा बहुत कमा पा के लाइफ ख़त्म करो। यही हो रहा है सोसाइटी में, यही बात हो रही, चल रही है। तो लाइफ में आगे बढ़ो, आगे कैसे बढ़ना है ये चीज़ डिपेंड आप पे करता है कि हमको क्या मेरा सोच है, हम क्या करना चाहते हैं, मेरे पास कितना टाइम है और हम क्या कर सकते हैं। क्योंकि अब अगर आप ये बोलिएगा कि रिसोर्सेज की कमी है तो ये मैं नहीं मान रहा कि रिसोर्सेज की आज की डेट में कमी है। आपके पास टाइम है, टाइम की कमी हो सकती है, रिसोर्सेज की कमी नहीं है, आप कर सकते हैं। क्योंकि अब ये डिजिटल दुनिया एक आप कनेक्ट कर सकते हैं, मैं आपसे कनेक्ट कर रहा हूँ, आप सबसे कनेक्ट कर सकते हैं। अब वर्ल्ड को कनेक्ट करने के लिए पेपर्स, चिट्ठी नहीं लिखनी पड़ती है, यूट्यूब से ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ से आप बहुत कुछ कर रहे हैं और बहुत कुछ कर सकते हैं। उसके बाद भी अगर आप नहीं कर रहे हैं तो ये आपकी फॉल्ट है। इसलिए कह रहा हूँ कि आगे बढ़िए, कुछ नया कीजिए, कुछ बड़ा कीजिए। देश में सबसे बड़ी बात है, देश में सिर्फ और सिर्फ लीडर्स पैदा होने चाहिए। अब सिर्फ और सिर्फ बिजनेस क्रिएटर पैदा होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ एंटरप्रेन्योर पैदा होना चाहिए। अब ये देश की ज़रूरत है ये। अगर अब नहीं होगा तो ये बात कभी नहीं होगा। और जो पीछे सरकारी नौकरी के पीछे भाग रहे हैं उनसे यही कहना चाहता हूँ, अगर तुमको लगता है भाई कर सकते हो तो ही करो। थोड़ा सा भी मन में डाउट है, एक से दो परसेंट भी डाउट है कि यार हमसे नहीं होगा, टाइम बर्बाद मत करो, हट जाओ वहाँ से। जो चीज़ करना चाहते हो उस पर फोकस करो। तीन साल सरकारी नौकरी की तैयारी करोगे, वो नहीं होगा तो उससे बेटर है कि तीन साल में जो काम करना चाहते हो वो तुम इजीली कर लोगे। वहाँ से नहीं तो कुछ तो सक्सेस तुम वहाँ से तुमको मिल ही जाएगा तीन साल में। इसलिए कहता हूँ फालतू का टाइम बर्बाद मत करें, जो करना है फोकस्ड करें, ठीक है। जो लोग ये कहते हैं, जिनके पेरेंट्स ये कहते हैं कि बिज़नेस बेकार है, बिज़नेस में कोई प्रॉफिट नहीं है, बिज़नेस से टाइम वेस्ट है, बिज़नेस में कोई सेफ्टी सिक्योरिटी नहीं है, एंटरप्रेन्योरशिप में क्या करोगे, ऐसा है वैसा है वैसा है, बोलने दीजिए। क्योंकि उनका भी, उनका जो जन्म हुआ है उन्नीस सौ पचास साठ सत्तर में जन्म होगा और उस वक्त के लोगों का वही सोच था। अब ये दुनिया बदल चुकी है, दुनिया बहुत बदल चुकी है, बहुत डिजिटल हो चुकी है, बहुत कुछ देश में बदल चुका है, ठीक है। अगर वो लोग खुद को अपडेट नहीं कर रहे हैं तो वो आउटडेटेड हो चुके हैं। तो उनको, उनको अपने दिमाग पे हावी मत होने दीजिए, लाइफ में आगे बढ़िए, बहुत कुछ करना बाकी है, बहुत कुछ कीजिए, फालतू में इधर उधर कोई टाइम बर्बादी नहीं कीजिए, फोकस्ड रहिए और आगे बढ़, एक और बात, सब्सक्राइब का जो बटन है उसे फोड़ दीजिए, तोड़ दीजिए, लेकिन वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को लाइक कर दीजिए। आपके मन में जो भी बातें हैं आप उसे कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं। और जो भी मेरे इस चैनल का वीडियोज़ है आपको डिस्क्रिप्शन में का लिंक मिल जाएगा। बाकी ये भी चैनल देखिए कि ये चैनल किस लिए है, चैनल का मीनिंग, डेफिनेशन, इस चैनल से आपको क्या-क्या मिलेगा। और इस चैनल से एक चीज़ तो पक्का है, आपको ज़िंदगी तो आपकी ज़रूर बदल जाएगी, आपको इस चैनल से सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। इसलिए हमसे आप जुड़िए and let's fly together in the 21st era. Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।